जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम class 8 science बुक में चैप्टर 6 bal evam daab के मोस्ट इम्पोर्टेंट mcq क्वेश्चन को करेंगे। ये आपके वीकली टेस्ट, अर्धवार्षिक परीक्षा, फाइनल एग्जाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा। इस चैप्टर से जितने भी mcq क्वेश्चन बनते हैं मैंने इस वीडियो में कवर किया है। इसके पिछले वीडियो में मैंने चैप्टर 1 से लेकर के चैप्टर 6 तक के मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq क्वेश्चन दे दिए हैं। आप सभी उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। <coughs> सबसे पहला प्रश्न दिया गया है, इनमें से कौन सा अपकर्षण बल है? दरवाजे को खींचना, दरवाजे को धकेलना, कुएँ से पानी खींचना या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चा, अपकर्षण बल का अर्थ होता है धक्का देना। अपकर्षण का अर्थ क्या होता है? धक्का देना। जब आप दरवाजे को धकेलते हो, किसी बक्से को धकेलते हो, कार के धकेलते हो, तो इसमें अपकर्षण बल लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ सही उत्तर होगा बी, दरवाजे को धकेलना। अगला प्रश्न दिया गया है, इनमें से कौन सा अभिकर्षण बल है? अभिकर्षण बल क्या होता है? किसी भी चीज को खींचना, अपनी ओर खींचना, ये होता है अभिकर्षण बल। तो गेंद को फेंकना, कुएँ से पानी खींचना, पत्थर को उछालना या इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर होगा बी, कुएँ से पानी खींचना। कुएँ से पानी खींचना, यहाँ पे अभिकर्षण बल है। तीसरा प्रश्न दे रखा है, वह प्रक्रिया जो वस्तु पर लगकर उसके विरामावस्था अथवा गत्यावस्था में परिवर्तन करे क्या कहलाता है? इस प्रश्न को आप आराम से समझिए। विरामावस्था में अथवा गत्यावस्था में परिवर्तन करे। मान लीजिए कि कोई गेंद लुढ़क रही है, आप उसे रोकते हो, या फिर जो सतह पे लुढ़क रही है वह सतह उसे रोकने का काम करती है। कोई भी चीज़ एक जगह स्थिर है, आप उसे जोर से करते हो तो वह क्या होता है? धकल जाता है। तो आप क्या लगा रहे हो? बल लगाते हैं। यदि हम बल लगाएँगे तो गत्यावस्था में, गत्यावस्था वाली चीज़ को हम रोक सकते हैं, या फिर विरामावस्था वाली चीज़ को हम गति में ला सकते हैं। तीसरा प्रश्न दे रखा है, अभिकर्षण का क्या अर्थ है? धकेलना, खींचना, लात मारना या इनमें से कोई नहीं। तो अभिकर्षण का अर्थ खींचना होता है, कुएँ से पानी खींचना, दरवाजे को खींचना, ठीक है, ये सभी अभिकर्षण बल के उदाहरण हैं।
पांचवा प्रश्न है, मांसपेशियों में लगने वाला बल क्या कहलाता है? चुंबकीय बल, स्थिर बल, पेशीय बल या इनमें से कोई नहीं। तो वह पेशीय बल लगाता है जो हमारी मांसपेशियों के द्वारा लगाया जाता है। इस प्रकार के बलों का उदाहरण हो सकता है भारोत्तोलक द्वारा भार उठाना या फिर घोड़े द्वारा टांगे को खींचना। छठा प्रश्न दे रखा है, पृथ्वी किस बल के कारण किसी वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है? अपकर्षण बल, अपकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चा यहाँ सही उत्तर है सी, गुरुत्वाकर्षण बल। यहाँ पर ये प्रश्न कई तरह से पूछा जा सकता है। गिरते हुए आम में कौन सा फल लगता है? तो गुरुत्वाकर्षण बल। गिरते हुए पानी में कौन सा बल लगता है? तो गुरुत्वाकर्षण बल। ये सभी पृथ्वी जिस वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, जो भी वस्तु नीचे की ओर जा रहा है उसमें गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा। गेंद को उछालते हो तो कुछ दूरी तक ऊपर जाने के बाद वह नीचे गिरता है, कौन सा बल लग रहा है? तो गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है। ठीक है। सातवां प्रश्न है, एक चुंबक का उत्तरी ध्रुव दूसरे चुंबक के दक्षिणी ध्रुव को क्या करता है? तो देखिए, साउथ पोल नॉर्थ पोल को क्या करेगा? आकर्षित करता है। यदि साउथ साउथ रहेगा तभी एक दूसरे को दूर भगाएगा, नॉर्थ नॉर्थ रहेगा तो एक दूसरे को दूर भगाएगा। यदि दो विपरीत दिशा में दूसरे विपरीत ध्रुव हैं तो एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। सात आठवां प्रश्न दे रखा है, किसी वस्तु पर कार्यरत बल को दुगुना कर दे तो आरोपित दबाव क्या होगा? यदि बल को दुगुना कर रहे हैं तो दबाव भी दोगुना हो जाएगा। ये विकल्प सही उत्तर है। निम्नलिखित में से कौन सा संपर्कित बल है? पेशीय, चुंबकीय, घर्षण या इनमें से कोई नहीं। संपर्कित बल यानी इसमें संपर्क करना पड़ेगा, तो पेशीय बल संपर्कित बल है। ठीक है, चुंबकीय बल तो नहीं होता है। यहाँ पे प्रश्न होना चाहिए इनमें से कौन सा संपर्कित बल नहीं है। ठीक है, क्योंकि चुंबकीय जो है वो संपर्कित बल नहीं होता है, पेशीय भी संपर्कित होता है और घर्षण भी संपर्कित होता है, चुंबकीय संपर्कित बल नहीं है। दाब का एसआई मात्रक क्या है? टेस्ला, पास्कल, न्यूटन या इनमें से कोई नहीं। तो दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है। ठीक है, प्रेशर। घर्षण बल गति की कौन सी दिशा में चलता है? समान दिशा में, विपरीत दिशा में, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें सही उत्तर होगा विपरीत दिशा में। यह क्या करता है? कोई वस्तु यदि गत्यावस्था में हो तो उसे विरामावस्था में लाने का प्रयास करता है। कोई गेंद लुढ़क रही है तो सतह के द्वारा घर्षण बल लगाया जाता है।
कुछ दूरी के बाद वह गेंद लुढ़कना बंद कर देती है। तो यहाँ पे विपरीत दिशा में लग रहा है, यदि यह समान दिशा में लगता तब तो गेंद लुढ़कते जाती, तो यह हमेशा विपरीत दिशा में रखता है, याद रखना है। प्यारे बच्चों, आप लोगों को हमारे द्वारा उपलब्ध कराए गए चीज़ें पसंद आती तो प्लीज़ बच्चा भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपको हर एक पार्ट के टॉप एमसीक्यू क्वेश्चन करवाए जाते हैं। बारहवां प्रश्न दे रखा है, किस बल के कारण पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं? तो विकल्प दे रखा है चुंबकीय, गुरुत्वाकर्षण, पेशिया या इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प है बी, गुरुत्वाकर्षण बल। चंद्रमा चारों ओर पृथ्वी के चक्कर लगाता है, सूर्य के चारों ओर सभी ग्रह चक्कर लगाते हैं, ये सभी गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही होता है। तेरहवां प्रश्न है, पेशीय बल किस प्रकार का बल है? संपर्कित, असंपर्कित बल या दाब? तो पेशीय बल संपर्कित बल है, वस्तु के संपर्क में आने पर ही यह बल लगता है। इनमें से किस कार्य में बल का प्रयोग होता है? दरवाजे को खोलने में, ठीक है, होता है। कौन सा? खोलना है। तो दो प्रकार से हो सकता है, यदि धक्का दे रहे हैं तो अपकर्षण, खींच रहे हैं तो अभिकर्षण। खेलने में भी होता है, दौड़ने में भी होता है, यानी इन सभी में, इन सभी में यहाँ पे बल का प्रयोग हो रहा है। पंद्रहवां प्रश्न है, शुष्क मौसम में किस बल के कारण बालों में कंघी करने पर वह बिखर जाता है? गुरुत्वा बल, घर्षण, स्थिर वैद्युत बल या इनमें से कोई नहीं। सही उत्तर है सी, स्थिर वैद्युत बल। स्थिर वैद्युत बल के कारण वह बिखर जाता है। सोलहवां प्रश्न दे रखा है, प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो इसे हम दाब कहते हैं और दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है, हमने अभी पढ़ा, ठीक है। सत्रहवां प्रश्न है, बल का मानक मात्रक क्या है? न्यूटन, पास्कल, किलोग्राम या मीटर? तो बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, ए विकल्प सही है। अठारहवां, गहराई बढ़ने के साथ दबाव क्या होता है? घटता है, बढ़ता है, एक समान रहता है या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चा बात की जाए द्रव में गहराई बढ़ने के साथ दबाव बढ़ता है, जितना अंदर जाओगे उतना ज़्यादा प्रेशर बढ़ते जाएगा। आपने हाल ही में एक घटना सुनी होगी जिसमें एक पनडुब्बी था, वो जिसमें पांच लोग सवार थे, वो समुद्र के तल में जाकर के फट गया। क्यों फट गया? क्योंकि उस पर दबाव बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और पनडुब्बी की जो सतह थी वो उस दबाव को नहीं सह पाई और फट गई। उन्नीसवां प्रश्न है, पृथ्वी के आकर्षण बल को क्या कहते हैं? अपकर्षण, अभिकर्षण, गुरुत्व या इनमें से सभी? तो उसे हम गुरुत्व बल कहते हैं। सी विकल्प एकदम सही उत्तर है। इनमें से कौन सा असंपर्कित बल है? स्थिर वैद्युत, चुंबकीय, गुरुत्वाकर्षण या इनमें से सभी?
<coughs> बताइएगा बच्चा। तो सही उत्तर है डी, इनमें से सभी। इक्कीसवां प्रश्न दे रखा है, न्यूटन को किस अक्षर से दर्शाया जाता है? हम जानते हैं बल का एसआई मात्रक न्यूटन है और न्यूटन को अंग्रेजी के एन अक्षर से दर्शाया जाता है। डी विकल्प यहाँ पे सही उत्तर होगा। किसे दर्शाया जाता है? अंग्रेजी के एन अक्षर से। एक किलोग्राम बल में कितने न्यूटन के बराबर होता है? Zero point nine eight newton, nine point eight newton, nine point ninety eight point zero newton या इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है nine point eight newton, B is the right answer. तेईसवां प्रश्न दिया गया है बच्चा, बल के लिए संपर्कित सतह का क्षेत्रफल डैश होगा, दबाव भी कम होगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि यदि क्षेत्रफल कब, यहाँ पे क्षेत्रफल होगा, दबाव कब कम होगा, जब क्षेत्रफल अधिक हो या क्षेत्रफल कम हो। ये प्रश्न आप सभी को कमेंट में बताना है। जल्दी से इसका उत्तर आप सभी कमेंट में बताइए, कम होगा या अधिक होगा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की सतह से ऊंचाई के बढ़ने के साथ साथ वायुमंडलीय दबाव क्या होगा? तो यदि हम ऊंचाई के साथ बढ़ते जाए तो वायुमंडलीय दबाव यहाँ पे घटेगा। ठीक है, बी विकल्प सही है। ऊंचाई पे बढ़ने के साथ घटता है और गहराई पे बढ़ने के साथ यहाँ पे बढ़ता है। तरल पदार्थ का क्या अर्थ है? द्रव, गैस, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो तरल पदार्थ में दोनों शामिल होती है, द्रव भी और गैस भी। तो बच्चा यह था मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन। जल्दी से इस वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए बच्चा। इसकी पीडीएफ हमारे telegram चैनल पर अपलोड मिल जाएगी। telegram चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए और telegram चैनल को भी ज्वाइन कीजिए। थैंक यू बच्चा।